पुलिस ने अग्यात लोगों के खिलाफ दर्च किया केस इस पर हमारे समबाददाता दिली प्यादव की एक विशेश रिपोर्ट जिले के कासिम बजार थाना छेत्र अंतरगत लल्लू पोखर मघी टोला में देर साम घर के समीश सराब रखने से मना करने पर सरा माप्यों ने आकरोस में आकर गोली वारी की घटना को अंजाम दिया इस दोना दुरान पूने साहनी का बारव और से पुत्र अमीत कुमार की जांग में गोली लगने से वो बुरी तरह से घायल हो गया प्रिजन दोरा गायल को सदर अस्पताल में भरती कराया गया जहां बच्चे का उपचार किया जा रहा है गायल बच्चे के चचेरे भाई अनंद कुमार ने बताया कि परोस में रहने बाले बिनोद साहनी जी जो सराब कारोबारी है देर रात की करीब आठ वजे उसके घर के पास सराब की बोतल छुपा कर रखा था ऐसे करने से पुने साहनी ने जब माना किया तो बिनोद और उसके पुत्र विसाल और विव्यक दता बिनोद की पतने रेखा देवी गाली गलोज के बीच बीच विसाल कुमार ने पिश्ट के परीजन ने बताया कि इस्तरा माफिय दोरा करीब आधा दर्जन राउंड फाइरिंग किया गया इस समन में कासिम बजार थाना अध्यक्स मिंटू कुमार सिंग ने हमारी टीम से बाचीत में बताया कि मामले की जानकारी मिली है पुलिस चानवीन करी हैं घाय लपक्च द आधार पर पर्थामिक दर्ज कर आगे की करवाई कर रहे हैं इत्यादी मुंगेर जीले सेदुली फियादव की ग्राउंड रिपोर्ट गर्वास दस मिलेड के बाद आया व्यासाल सानी बीबेक सानी विनोस ओनी रेखा धेलिक दियारग जो है और है उप्शक करने गोली चलाने लगा टीटना राउंड गोली चला शाता राउंड गोली चलाया उसमें तो है मेरा भतीजा के फ़र पर लगा पर लगा देहना पर लगा अच्छा ऊच्छा वो बीबाद ने भाइए उसने कोई मतलब कोई ने कुछने कुछने पहले सी बात्तित हो रहा था तहस्या में पांगे पहले भी मारा है चाहे विसाल कुमार ने कोंडिया हुआ है डालो माप्या बनाता है रोज देशता है और सप्लाइ भी करता है कहा करेने आज किया हो आज आज सब घर में था सुरा था इस वह आया घर पर पहले बोला कि यह सब पहले से थोड़ा सा अथिचादा चानवार उसमें तो गरत आया दमक्यूम की देखे गया उसके बादेर भी बाद भी फिर वहां पर मैं भाईया गया था तो उसको मायने लगा तो मैं बचाने गया घरवाल है इस वहे से गोली वह सुट गया था कि फिर गोली निकाला उसके बाद जगा जादे ही बढ़ जाए ही बढ़ जाए है